नमस्कार दोस्तों, Study Group यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे percentage. सभी कंपटीशन लेवल में आजकल हर एग्ज़ाम में percentage से लेकर दो से तीन या चार पाँच क्वेश्चन आते ही हैं। तो percentage है क्या? सबसे पहले तो percentage का मीन है किसी भी क्वांटिटी को सौ में से डिफाइन करना, सौ में से किसी भी क्वांटिटी को सौ में से बताना कि वह अपनी टोटल में से इतनी है तो सौ में से कितनी होगी। उसके लिए हम टोटल में से मान लो कोई क्वांटिटी टोटल ए है, उसमें से हमने बी फाइंड किया है तो उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई निकाल कर हम उसका percentage निकाल सकते हैं। इसके लिए हम इसको और समझने के लिए इसकी और क्वेश्चन को हम कुछ क्वेश्चनों को पढ़ेंगे, तो आप और क्वेश्चनों को सॉल्व कीजिए। पहला क्वेश्चन, रमेश को वार्षिक परीक्षा में 600 में से 510 अंक मिले तो उसे कुल कितने प्रतिशत अंक मिले? तो हमें इसमें प्रतिशत निकालना है, तो हम क्या करेंगे, 510 हमें कितने में से मिले हैं, 600 में से। जिस प्रकार हमें एग्जाम में मिलती हैं उसी प्रकार हम इसे लिख लेंगे। अब हम इसमें 100 का मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब है कि 100 में से हमें कितने परसेंट मार्क्स मिले हैं। तो अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये दो जीरो से दो जीरो कट हो जाएंगे। अब बचा हमारा 510 बटे छः। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा 85। तो हमारा दूसरा आंसर बी नंबर का 85 हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, यदि ए की आय बी की आय से 25% अधिक है तो बी की आय ए की आय से कितनी प्रतिशत होगी? तो इसके लिए हम x मान के भी कर सकते हैं, लेकिन x मान के थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। तो इसके लिए हम b की आय को 100 मान लेंगे। B की आय को जब हम 100 मानेंगे तो A की आय ऑलरेडी 125 हो जाएगी। अब 125 है ए की आय तो बी की 100 है। अब हमें निकालना क्या है, बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, पहले यहाँ देखना है कितनी कम है बी की आय। 125 में से 100 घटाइए तो हमारा निकल रहा है 25। हमें 25% इसकी कम है, 25 कम है सॉरी, तो लेकिन percentage में निकालना है कितने में से कम है 25, 125 में से, तो 25 कम है 125। percentage निकालने के लिए 100 का मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 25 एकम 25, 25 पंचे 125, और 5 का 100 में भाग देंगे तो हमारा आएगा 20। तो 20% हमारा सही आंसर है, तो बी नंबर का 20% बिल्कुल सही हो जाएगा।
तीसरा क्वेश्चन, ए अपने मासिक वेतन का 20 परसेंट बचाता है। यदि उसका मासिक व्यय रुपये छः हज़ार है तो उसकी मासिक बचत क्या है? तो इसमें हम मानेंगे कि उसकी टोटल आय कितनी है। टोटल आय है सौ। टोटल आय कितनी है? सौ। उसमें से बीस वह बचाता है और कितनी खर्च कर लेता होगा इसका मतलब अस्सी। अस्सी खर्च करता है। तो अस्सी परसेंट क्या कितना हो गया? अस्सी परसेंट कितना हो गया? खर्च कितना है उसका? छः हज़ार। तो अस्सी परसेंट है छः हज़ार। तो हम निकालेंगे एक परसेंट। एक परसेंट कितना होगा? छः हज़ार बटे अस्सी। तो अपन ने अस्सी परसेंट के बाद एक परसेंट निकाल लिया। हमें चाहिए कितना है? बीस, क्योंकि उसका बचत कितनी है? बीस परसेंट। तो यहाँ लिखेंगे बीस परसेंट कितना होगा? इस एक परसेंट वाले में हम इसमें बीस का मल्टीप्लाई कर देंगे। बीस का मल्टीप्लाई करेंगे तो अब इसे सॉल्व करने पर बीस चौका अस्सी और चार से भाग देंगे तो आएगा पंद्रह सौ। तो पहले नंबर वाला पंद्रह सौ रुपये अपना रियल आंसर हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन, अमित ने एक मशीन दो हज़ार रुपये में खरीद कर बाईस सौ रुपये में बेच दी तो उसे कुल कितने प्रतिशत लाभ हुआ? तो यह सवाल है लाभ हानि थे। सबसे पहले हम देख रहे हैं उसने दो हज़ार में खरीदी और बाईस सौ में बेची, यानी कि उसे दो सौ रुपये का लाभ हुआ। तो सबसे पहले हम केवल लाभ निकालेंगे। लाभ कितना हुआ? दो सौ। दो सौ लाभ हुआ। तो अब हमें क्रय मूल्य में से लाभ को बताना पड़ता है और हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे, percentage निकालेंगे। तो क्या करेंगे? दो सौ बटे दो हज़ार क्रय मूल्य लिख लेंगे और हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसमें देखो थ्री जीरो से थ्री जीरो कट हो जाएंगे और दो से बीस में भाग जाएगा तो जाएगा टेन बार, यानी कि टेन परसेंट अपना आंसर हो जाएगा। इस सी नंबर का टेन परसेंट अपना रियल आंसर है। पांचवा क्वेश्चन, एक हज़ार का पचास परसेंट का पच्चीस परसेंट कितना होगा? इसके लिए हम क्या करेंगे, का का मतलब होता है इसमें गुणा, यानी कि एक हज़ार का पचास परसेंट कैसे निकालें, एक हज़ार गुणे पचास बटे सौ, तो ये हो गया पचास परसेंट। लेकिन हमें इसका भी पच्चीस परसेंट निकालना है, तो फिर हम इसी में पच्चीस बटे सौ का मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा देखो पच्चीस चौका सौ और पचास दूनी सौ। अब दो से यहाँ भाग दीजिए, पाँच सौ बार जाएगा, चार से कट करने पर हमारा आएगा वन ट्वेंटी फाइव, एक सौ पच्चीस हमारा रियल आंसर आ जाएगा। तो ए नंबर का ऑप्शन एक सौ पच्चीस हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।